Sir George Barlow का इतिहास। Sir George Barlow का पूरा नाम सर जॉर्ज हिलेरियो बार्लो था। 1805 में लॉर्ड कॉर्नवालिस की मृत्यु के बाद सर जॉर्ज बार्लो को गवर्नर जनरल नियुक्त किया गया था। सर जॉर्ज बार्लो ने ईस्ट इंडिया कंपनी में फैले भ्रष्टाचार को रोकने का बहुत प्रयास किया, लेकिन सफल नहीं हुए। सर जॉर्ज बार्लो के कार्यकाल 1806 में सिपाही ड्रेस में बदलाव किया गया, जिसमें माथे पर तिलक न लगाने, दाढ़ी को कटवाने और चमड़े की टोपी आदि को अनिवार्य किया गया। मद्रास सेना के commander in chief sir John Cradock ने सभी सैनिकों को नया नियम स्वीकार करने का आदेश दिया, लेकिन वेल्लोर के सैनिकों ने इस आदेश को स्वीकार नहीं किया। 10 जुलाई 1806 को देशी सैनिकों ने 200 अंग्रेज सैनिकों की हत्या करके तमिलनाडु में स्थित वेल्लोर के किले पर अधिकार कर लिया, लेकिन सर जॉर्ज बार्लो ने देशी सैनिकों बुरी तरह दमन किया और शांति स्थापित की। वेल्लोर विद्रोह के पीछे टीपू सुल्तान के वंशज फतेह हैदर का हाथ माना जाता है। वेल्लोर विद्रोह के बाद सर जॉर्ज बार्लो को गवर्नर जनरल के पद से हटाकर केवल मद्रास का गवर्नर बना दिया गया था और लॉर्ड मिंटो प्रथम को नया गवर्नर जनरल नियुक्त किया गया था। सर जॉर्ज बार्लो का कार्यकाल 1805 से 1807 के मध्य में था।